Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ sama ke chawal ki khichdi, जिसे आप vrat में भी खा सकते हैं। तो सबसे पहले हम तेल को गरम कर लेंगे और तेल में मूंगफली को फ्राई करेंगे। मूंगफली फ्राई हो चुकी हैं, अब हम इसे एक कटोरी में निकाल देंगे। सेम कढ़ाई लेंगे, एक चम्मच जीरा, जीरे को गोल्डन ब्राउन होने देंगे। हरी मिर्ची लेंगे, मैंने यहाँ पे तीन से चार हरी मिर्च ली हुई है, इसे भी फ्राई कर लेंगे। टमाटर लेंगे, टमाटर को मैंने छोटा-छोटा काटा हुआ है, इसे भी फ्राई कर लेंगे। मैंने एक छोटी कटोरी चावल लिए हैं, उसके लिए मैंने एक टमाटर का यूज़ किया है। आप अपने अकॉर्डिंग टमाटर का यूज़ कर सकते हैं। स्वाद अनुसार सेंधा नमक लेंगे, मिक्स करेंगे। एक कटा हुआ आलू लेंगे, ये मैंने कच्चा आलू लिया है तो इसे मैंने छोटा-छोटा ही काटा है ताकि यह अच्छे से पक जाए। अगर आप चाहें तो बॉयल आलू भी ले सकते हैं। जो हमने मूंगफली फ्राई की थी, मूंगफली डाल देंगे। अब हम इसमें पानी डालेंगे। पानी आप चावल के अकॉर्डिंग ही लें। मैंने एक छोटी कटोरी चावल लिए हैं तो उसके हिसाब से मैंने यहाँ पे दो से ढाई कटोरी पानी लिया है। पानी में बॉयल आने देंगे। और अब हमने समा के चावल, जिसे मैंने दो से तीन बार अच्छे से पानी से धो लिया था, उसे डालेंगे। अच्छे से मिक्स करेंगे और इसे ढककर पका लेंगे। अब हम चेक करेंगे।
फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आती हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियोस को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करें। बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल नहीं भूलें, जिससे मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूँगी तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता जाएगा। अब हम आलू चेक कर लेंगे। आलू हमारा पक चुका है। इसे दो मिनट और खोलकर पका लेंगे। काफ़ी सारा हरा धनिया लेंगे। इसे भी मिक्स कर लेंगे। आप इसे कोई भी फास्ट में खा सकते हैं, navratri, शिवरात्रि या कोई भी आप व्रत अगर रखते हैं तो आप इस तरीके से sama ke chawal ki khichdi बनाकर खाएं। यह बहुत टेस्टी लगती है और आप इसे दही के साथ खाएंगे तो ये और भी ज़्यादा टेस्टी लगेगी। अब मैं मिलूँगी आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye friends, thanks for watching.